नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। इस देश में स्कूली किताबों को बदलने की बहस अब दोबारा से शुरू हो गई है। इसी के तहत दिल्ली के जवाहर भवन में आज इंडिया एकेडमिक फ्रीडम फाउंडेशन की तरफ से एक बहस आयोजित की गई, जहां बताया गया कि न सिर्फ स्कूली किताबों में चेंजेस किए गए हैं बल्कि यूनिवर्सिटीज़ की किताबों में भी चेंजेस किए गए हैं, जिसके तहत अब सावरकर तिरपन घंटे तक पढ़ाए जाएंगे, लेकिन गांधी सिर्फ पाँच घंटे में समेट दिए गए हैं।
पहले हम ये समझ लें कि 2004-5 में जब इन किताबों के बनने के पहले राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के सिद्धांत बन रहे थे, तो उनमें यह पाया गया कि तय किया गया कि स्कूल के स्कूल में जो छात्राएं, छात्र विद्यार्थी होते हैं, उनको उनकी ज़िंदगी से जुड़े रहने की ज़रूरत है। उनके समाज में जो हो रहा है उससे निगाह बचाकर किताब नहीं निकल सकती है। अगर समाज में जाति आधारित हिंसा है, अगर समाज में जेंडर आधारित हिंसा है या विभेद है, या समाज में दूसरे किस्म के पूर्वाग्रह हैं, तो उन पूर्वाग्रहों पर चर्चा किताबों में भी होनी चाहिए, कक्षाओं में होनी चाहिए, ताकि उन पर हम उनको लेकर एक समझ विकसित कर सकें। और उसी प्रकार राज्य से नागरिक का क्या रिश्ता है, है ना, इसके बारे में भी किताबों को जिक्र का जिक्र करना चाहिए। वो क्योंकि किताबों का काम सिर्फ राष्ट्र का गुणगान करना नहीं है, एक सचेत नागरिक का निर्माण है। और सचेत नागरिक का निर्माण इस इस तरह से होता है कि वो सोचने समझने वाला दिमाग हो और वो अपना फैसला कर सके। तो सूचनाएं भी होनी चाहिए, आप सूचना छिपा न लें। जैसे अक्सर लोग पूछते थे कि गांधी मारे क्यों गए? अब गांधी मारे गए ये सबको पता है, नाथूराम गोडसे ने मारा, लेकिन इतनी सूचना से तो कुछ भी पता नहीं चलता। क्या नाथूराम गोडसे पागल था, क्या वो एक ऐसा हिंसक व्यक्ति था जो किसी को भी मार देता था, गांधी जी जैसे व्यक्ति को मारने की वजह क्या रही होगी, ये पहले की किताबें नहीं बताती थी। इस बार इसको बताया गया कि नाथूराम गोडसे दरअसल एक विचारधारा से जुड़ा हुआ था, उस विचारधारा का एक संगठन है और कई संगठन हैं, और गांधी से गांधी को मारने की वजह थी वह विचारधारा। तो यह बताना बहुत आवश्यक है। आप सूचनाएं दें, आप तथ्य दें और ईमानदारी से दें। इसलिए उन्नीस सौ चौरासी की हिंसा का जिक्र भी था, जिसमें सिख मारे गए बहुत बड़ी संख्या में, उनको मारा गया। 2002 के गुजरात की हिंसा का जिक्र भी था, आपातकाल का जिक्र भी था। और ये किताब उस वक्त बन रही थी जब कांग्रेस की सरकार थी, यूपीए की, लेकिन ये सारी चीज़ें नहीं जो कांग्रेस के ख़िलाफ़ थीं। अब यह कहा जा रहा है कि नहीं, हमें विभेदकारी बातें नहीं रखनी चाहिए, तो जाति भी हटा दीजिए, आ, फिर आप ये सारे तथ्य जेंडर को भी हटा दीजिए, है ना। आ, जैसे इस अभी जो शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने कहा कि हमने जो चीज़ें हटाई हैं वो इसलिए हटाई हैं कि वे उनमें रिपीटिशन हो रहा था बहुत। और दूसरा उन्होंने कहा जो मिसचीवस थी, तो पहले तो वो ये तर्क दे रहे थे कि हमने हटाया इसलिए कि पैंडमिक था, कोविड था और रैशनलाइज कर रहे थे। अब वो बहुत स्पष्ट रूप से कह रहे हैं जो मिसचीवस थी। तो क्या मिसचीवस क्या था? क्या 2000 की हिंसा का जिक्र मिसचीवस था? तो उन्नीस सौ चौरासी का जिक्र तो आपने रहने दिया, 2002 का हटा दिया, उसी प्रकार जाति का हटा दिया, तो क्या जाति भारत में नहीं है? आ, क्या जेंडर आधारित विभेद नहीं है? ये सारे प्रश्न ऐसे हैं जो हम लोगों को करने चाहिए। सिर्फ वो नहीं, अगर आप विज्ञान में जाएं तो थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन को आपने दसवीं क्लास के पहले के छात्र उसको नहीं जान पाएंगे। अब दसवीं क्लास एक ऐसी अवस्था है जब लाखों बच्चे बच्चियां उसके बाद स्कूल में नहीं आते हैं। वे ये, ये बुनियादी चीज़ मानव विकास के बारे में जाने बिना स्कूल से निकलेंगे। और वो इसलिए कि जो ये सरकार है वो एक ऐसी विचारधारा में विश्वास करती है जिसके लिए विकासवाद का सिद्धांत अनुरूप नहीं है।
We have a regressive frame of looking at history, which is not simply at one level um, uh, defined by the pressures of the communal, but we also have uh, a, a, closure of vision where uh, uh, history is again being looked at primarily in political terms. The focus is on dynasties. Uh, why is there no not more on the Hindu dynasties? Why is there more no? So uh, that's dynastic history of the past. Now focus on the political, and all other things are seen as unimportant.
Uh, सबसे जो ग्लेयरिंग बात है इन चेंजेस की वो ये है कि आपने सिलेबस को किस तरह से स्ट्रक्चर किया है। तो आपने चार थिंकर्स को एट टुगेदर फोर थिंकर्स को एट आवर्स दिया है। सावरकर को आपने आठ घंटा दिया है। हम सावरकर पढ़ाने के लिए मना नहीं कर रहे हैं। I am not one of those who says कि सावरकर को नहीं पढ़ाना चाहिए क्योंकि वो राइट विंग ये हैं। पढ़ाना सबको चाहिए, जिस तरह सावरकर को पढ़ाना चाहिए इकबाल को भी उसी तरह पढ़ाना चाहिए। The issue is किसी को पढ़ाने से किसी का एंडोर्समेंट नहीं हो रहा। आप उससे कुछ सीख ही रहे हैं, आप उससे कुछ सीख रहे हैं, आप एक इंटेलेक्चुअल हिस्ट्री के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। हिस्ट्री को आप पोस्ट फैक्टो सैनिटाइज तो नहीं कर सकते ना। गांधी को हटा दिया गया है इलेक्टिव कोर्स में। पहले अंबेडकर और गांधी थे दो इलेक्टिव कोर्सेज में, अब अंबेडकर और सावरकर हैं। गांधी सुना जा रहा है कि सेमेस्टर सेवन में आएंगे, पर फिलहाल गांधी के पास सिर्फ पाँच घंटे हैं और सावरकर के पास एक full elective course which is forty five hours और एक इंडियन पॉलिटिकल थॉट में एक full topic which is eight hours, तो तिरपन घंटे उनके पास।
सावरकर को पढ़ाने के लिए
सावरकर को पढ़ाने के लिए अगर कोई कॉलेज चाहे तो उसके पास फिफ्टी थ्री आवर्स होंगे।
और गांधी को?
गांधी के पास पाँच घंटे हैं।
हमेशा ये पाठ्यपुस्तकों की लड़ाई हमारे पुस्तक और उनके पुस्तक में तब्दील हो जाती है। हम को पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम इससे बचें और हम ध्यान दें कि बेहतर पाठ्यपुस्तक कैसे बनाए जाएँ। तो मेरे हिसाब से जिस तरह के बदलाव लाए गए हैं, ये मेरे व्यक्तिगत मानना है कि इससे ये पाठ्यपुस्तकें बेहतर नहीं हो रही हैं, बल्कि ये बदतर हो रही हैं। जैसे आपने ये उसमें से हटा दिया कि समाजशास्त्र जैसी विधा में हर सवाल का जवाब हमारे पास नहीं है और बहुत से ऐसी सामाजिक समस्याएँ हैं या सामाजिक प्रश्न हैं जिनका अलग अलग नज़रिए से अलग अलग दृष्टिकोण से अलग अलग दृष्टिबिंदु से अलग अलग उस उसके अलग अलग जवाब आ सकते हैं और सभी जवाब अपने आप में सही हैं। तो ऐसी स्थिति में अगर समाज इस तरह से बना है कि आप कहाँ खड़े हो, आप कौन हो, आपकी हैसियत क्या है, उसके मुताबिक आपको समाज की सच्चाई नज़र आएगी। तो ये तो एक हमारे विधा की, हमारे डिसिप्लिन की एक मौलिक चीज़ है। इसी को अब अगर आप हटा दें तो आप कोशिश करें कि समाज विज्ञान भी गणित जैसा हो जाए, जहाँ हर हर सवाल का सही जवाब, एक ही सही जवाब होता है। ये तो चीज़ ही नहीं है। ये ऐसे, ऐसी अपेक्षा करना ही समाज विज्ञान के क्षेत्र में नामुमकिन है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो ये बहुत मौलिक चीज़ें हैं जो मेरे ख्याल से पाठ्यपुस्तक को कुंदा कर देती हैं, उसकी धार को कुंदा कर देती हैं, उसे लगभग बेकार कर देती हैं।
अब जैसे सबसे मुझे अब जो घबराने वाली चीज़ लग रही है कि प्राइमरी स्कूल में इन इन्वायरमेंटल स्टडीज़ एक विषय होता है जिसमें हमने काम किया था ईवीएस हमने किताबें वगैरह बनाई थी, पाठ्यक्रम पे बहुत काम किया था, वो पूरा विषय हटा दिया है। ये कहा है कि 11 साल की उम्र तक सिर्फ भाषा और न्यूमरेसी, मैथमेटिक्स भी नहीं, हाँ न्यूमरेसी और लिटरेसी यही कीजिए और बाकी कुछ अवलोकन कीजिए, कुछ गतिविधि कीजिए, कोई एक्सकर्शन कीजिए, क्योंकि जो कॉन्सेप्ट्स हैं, मतलब हम हैरान हैं, ये कोई मेरी और तुम्हारी और किसी और की बात नहीं, वो कहा जा रहा है कि बच्चों की अवधारणाएँ जो हैं वो 11 साल की उम्र के बाद जाके बनती हैं, कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट। अब इस तरह के कथन अगर हम किसी भी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क में पढ़ें तो कितनी कितना चिंता की बात है। हम भी चिंतित हैं कि बच्चों का क्या होगा, उनको एक विषय ही नहीं आप पढ़ाओगे। सबसे पहले प्राइमरी साइंस और सोशल साइंस मिला के एक इंटीग्रेटेड सब्जेक्ट और पर्यावरण, इन तीनों का एक इंटीग्रेशन एनवायरमेंटल स्टडीज़ कहलाता है, तीसरी चौथी पांचवी में।
और ये एक तरफ से हमारी पॉलिसी कहती है कि बहुत मल्टी डिसिप्लिनरी करिए, इंटरडिसिप्लिनरी, जो एक विषय है जो वास्तव में इंटरडिसिप्लिनरी है, जो वास्तव में अलग अलग डिसिप्लिन से आया है कि भोजन क्या होता है, कौन उगाता है, क्या फार्मर्स पे क्या असर पड़ता है, कुपोषण क्या है, ये सब चीज़ें, कोई भी चीज़, पानी को हम कैसे समझें, उस पूरे विषय को निकाल दिया। इसका क्या तर्क है? तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये बहुत घबराने वाली।
एक तो जो हटाया है वो गोहाना में जो कांड हुआ दलितों पे जो है, हाँ, जो घर भर जलाए गए और आ, उस पे हमने लिया था किसी अखबार से या मैगज़ीन से जो एक उद्धरण, तो उसे हटा दिया गया है।
दलितों पे अत्याचार।
एक खासी जो मातृसत्तात्मक जो प्रथा है उनकी कि जायदाद बेटियों में चलती है, माँ से बेटी को जाती है, तो वो एक अलग तरह की परिवार के की, की संरचना के का एक अलग तरीका है। वो हमने समझा था कि बहुत ज़रूरी है लोगों को समझना कि हमारे देश में ऐसे भी हैं, लेकिन उसे हटा दिया गया है। ऐसे मैं कई उदाहरण आपको दे सकता हूँ जो हमारे समाज की विविधता को और इसके सामाजिक जो गैर बराबरियाँ हैं, जिस प्रकार के अत्याचार होते हैं, इन इनके तथ्यात्मक प्रमाण को हटा दिया गया है।
पोल्यूशन हटा दिया, रिसोर्स मैनेजमेंट हटा दिया विज्ञान के किताबों में, एनर्जी हटा दिया कि किस तरह से रिन्यूएबल एनर्जी होनी चाहिए। बाकी पॉलिटिकल साइंस में तो पीपल्स मूवमेंट्स हटा दिए। आज के पीपल्स मूवमेंट्स नहीं, पिछले 50-60 साल में कितने जन अभियान हुए हैं, किस किस मुद्दे को लेके जन अभियान हुए, वो हटा दिया। तो ये तो मतलब बहुत ही सबसे ज़्यादा चिंता की बात है कि डेमोक्रेसी शब्द जगह जगह से चुन के हटा दिया। अगर हम ये कहें कि हमें डेमोक्रेसी पसंद नहीं तो हम फिर बहुत कुछ कह रहे हैं। चिंता ये है कि ये कैसे तय हो रहा है, चिंता ये है, तर्क दिख रहा है हमको, इसलिए ये बहाना बनाना कि कोविड में ऐसा हुआ था, वो बहाना क्योंकि कोविड से भी निपटा जा सकता था, कोविड के कारण भी हम लोग बैठ के तय कर सकते थे कि इसको अभी करते हैं, इसको बाद में करते हैं, इसको हटा देते हैं, अभी बच्चों को के साथ ये ज़रूरी है, पर वो नहीं किया गया।
It is, uh, the question is not of the left, uh, because there are about 50, 60, 70 people who were part of the writing of these history books. Uh, if there is a certain vision which defines their framework, it's a vision of a plural India, plural society, a democratic society, a secular society, a humane society, a society free of violence, where you look at the past in order to understand not simply uh, where we have come from, but also to understand how different people, different groups, different communities, different religions have experienced that history and how we can build, in some sense, a more humane society.